जी हाँ दोस्तों, जो बातें कही जा रही थी कप्तान ROHIT SHARMA को लेकर कि टी ट्वेंटी फॉर्मेट की कप्तानी इन्हें देकर देखिए, फिर देखिए टीम इंडिया का रंग रूप। तो युवा खिलाड़ियों के साथ मिलकर दोस्तों ROHIT SHARMA की कप्तानी में टीम इंडिया ने न्यूजीलैंड को हरा दी है सीरीज। ये वो न्यूजीलैंड की टीम है जो हाल ही में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का फाइनल खेल कर आई। वो अलग बात है हार का सामना करना पड़ा, लेकिन फाइनल तक पहुंचना ही बहुत बड़ी बात रहती है। और साथ ही साथ दोस्तों ROHIT SHARMA कप्तानी करते नजर आ रहे हैं अब टी ट्वेंटी फॉर्मेट की परमानेंट तरीके से। और कई सारे सीनियर खिलाड़ी जिसमें रविंद्र जडेजा, शमी हो, जसप्रीत बुमराह हो या विराट कोहली अभी टीम में तो हिस्सा है ही नहीं। तो युवा खिलाड़ियों के दम पर दोस्तों न्यूजीलैंड को दो लगातार मुकाबले हरा दिए। बात सिर्फ कप्तानी की नहीं करेंगे, बात एज अ बैट्समैन की भी करेंगे, क्योंकि कल के मुकाबले मैंने सेकंड टी ट्वेंटी I मुकाबले में दोस्तों ROHIT SHARMA के बल्ले से निकले छत्तीस गेंदों में पचपन रन, एक चौके पांच छक्के की मदद से। सबसे बेहतरीन इनकी पारी रही, क्योंकि दोस्तों पांच छक्के कितने खूबसूरत थे रांची के इस मैदान पर दोस्तों देखते ही बनता था। आपको बता दूं दोस्तों कि किस समय पर दोस्तों ROHIT SHARMA की ये पारी आई। दरअसल दोस्तों अगर देखा जाए तो शुरुआत में न्यूजीलैंड की टीम हावी हो सकती है अगर उनको एक दो विकेट मिल जाए, लेकिन ROHIT SHARMA और KL Rahul वही गलती नहीं कर रहे, क्योंकि आपको याद होगा इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का मुकाबला कि शुरुआत में Ishan Kishan और KL Rahul को ओपनिंग के लिए भेजा था। नंबर तीन पर ROHIT SHARMA, नंबर चार पर विराट कोहली, ऐसा उन्होंने ऑर्डर बनाया था। लेकिन जब शुरुआत ही खराब रही थी तो न्यूजीलैंड ने फिर से अपने पांव पर खड़े होने का मौका नहीं दिया था टीम इंडिया को। तो ये रणनीति दोस्तों ROHIT SHARMA कई हद तक समझ चुके हैं, जिसकी वजह से उन्होंने यहां पर टीम इंडिया की तरफ से ओपनिंग का जिम्मा पूरी तरीके से संभाल रखा है और किसी को कोई मौका नहीं दे रहे यहां पर हाथ खोलने का। आपको बताते हैं दोस्तों पचपन रन की इस हाईलाइट के बारे में ROHIT SHARMA की कि कैसे मैदान पर उन्होंने तूफान लाया। आपको बता दें कि कल दोस्तों एक सबसे बड़ी बात यह थी कि ड्यू फैक्टर सबसे बड़ी मुसीबत बना हुआ था। शाम के साढ़े पांच बजे से दोस्तों यहां पर गेंदबाजों के लिए मुसीबत खड़ी हो गई थी। ड्यू लगातार गिरती जा रही थी, यानी कि ओस। और जब टीम इंडिया बल्लेबाजी कर रही थी तो उसका उन्हें फायदा मिला, क्योंकि जो गेंद यॉर्कर गिरनी थी, जो गेंद बाउंसर जानी थी, जो गेंद थोड़ी वाइड यॉर्कर जानी थी, वो सब गेंद दोस्तों कहीं ना कहीं गेंदबाज के हाथ में सही से पकड़ नहीं बन पा रही थी ओस की वजह से, और वो गेंद खराब टप्पों पर गिर रही थी, जिसका फायदा ROHIT SHARMA ने बखूबी उठाया। जो गेंद टिम साउदी और ट्रेंट बोल्ट जैसे गेंदबाज लेंथ गेंद में तब्दील करना चाहते थे, वो गेंद थोड़ी पिच टप्पे खा के साथ बाउंसर के रूप में तब्दील हुई, जिसका फायदा ROHIT SHARMA ने उठाया और हुक शॉट, पुल शॉट अपना वही अंदाज दिखाया पुराना। लेकिन ROHIT SHARMA की इस पारी में दोस्तों ये खासियत रही कि जब इनका विकेट गिरा तब तक टीम इंडिया का स्कोर दोस्तों एक सौ पैंतीस रन बन चुका था पंद्रह दशमलव तीन ओवर, यानी कि सोलहवें ओवर तक दोस्तों यहां पर एक सौ पैंतीस रन बहुत बड़ा यहां पर कह सकते हैं, यहां पर टीम इंडिया ने बड़ी आसानी से चेस किया। ROHIT SHARMA चाहते तो मैच का अंत भी करा सकते थे, लेकिन टिम साउदी के दोस्तों उस गेंद पर ROHIT SHARMA का विकेट गिरा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी, अपना काम कर चुके थे कब गप्टिल ने उनका कैच पकड़ा था, लेकिन Rohit Sharma के इस पचपन रन की बदौलत टीम इंडिया ने वो पारी को बनाए रखा जो एक दरकार थी। अब बल्लेबाज पहले नंबर पर बल्लेबाजी करने के लिए आ रहा है, पंद्रह ओवर सोलह ओवर तक टिक कर जा रहा है, वो भी टी ट्वेंटी फॉर्मेट में एज अ कैप्टन जो दबाव में होता है। लेकिन फिर भी दोस्तों यहाँ पर तारीफ के काबिल हैं Rohit Sharma की एक कप्तानी। अब आपको बता दें दोस्तों कि किस तरीके से Rohit Sharma के द्वारा खेले गए इस मुकाबले में छह बड़े रिकॉर्ड बना दिए रांची के मैदान पर। जी हां दोस्तों, शुक्रवार को रांची के जेएससीए स्टेडियम इंटरनेशनल में खेले गए मैच में भारतीय कप्तान Rohit Sharma ने टॉस जीता और पहले गेंदबाजी करने का निर्णय किया। आपने ये बात भी गौर की होगी दोस्तों, जब से Rohit Sharma ने कप्तानी संभाली है, टॉस क्या हारे हैं? जी नहीं दोस्तों, दो मैच हुए हैं, दोनों टॉस Rohit Sharma जीते हैं। टॉस बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। आपको याद होगा कि शुरुआती दो मुकाबले जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में रहे पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के खिलाफ, दोनों ही मैच के टॉस दोस्तों टीम इंडिया हारी थी, लेकिन टीम इंडिया ने जिस तरीके के वहां पर खेल भी दिखाया वो भी निराश करने वाला था। अब टीम इंडिया की तरफ से दोस्तों पहले बल्लेबाजी यहां पर न्यूजीलैंड ने करी, एक सौ तिरपन रन बनाया, एक सौ चौवन रनों का लक्ष्य आसानी से चेज किया। अब Rohit Sharma ने शुक्रवार को भारतीय टीम के लिए अपना पच्चीसवां टी ट्वेंटी I अर्धशतक पूरा किया। इस तरह वे टी ट्वेंटी में पच्चीसवीं बार अर्धशतक से ज्यादा बार रन बनाकर टीम को जिताने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। जी हां दोस्तों, इस मैच में हिटमैन ने अर्धशतकीय पारी के अलावा KL Rahul के साथ सौ रनों की शानदार साझेदारी की। यह सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल देता है दोस्तों पार्टनरशिप। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अगर आपको पचास से सत्तर रन के बीच की पार्टनरशिप मिल जाती है तो आप एक बड़े स्कोर की ओर देखते हैं। लेकिन कल वही चीज दोस्तों न्यूजीलैंड की तरफ से कमी खली कि किसी भी बल्लेबाज के बीच बड़ी पार्टनरशिप में नहीं यहां पर तब्दील हो पाया मुकाबला, जिसकी वजह से उनको काफी ज्यादा निराशा हाथ लगी और मिडिल ओवर में जो रन आने चाहिए थे वो नहीं आए, प्लस जो डेथ ओवर में रन आने चाहिए थे वो भी नहीं आए। क्योंकि अगर बात करें यहां पर न्यूजीलैंड की शुरुआत की तो न्यूजीलैंड ने भी दोस्तों साढ़े चार ओवर के अंदर अंदर पचास रन का स्कोर पार कर दिया था। Martin Guptill दो सौ के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी कर रहे थे, चार दशमलव दो ओवर तक अड़तालीस रन पर थी न्यूजीलैंड की टीम जब Martin Guptill का विकेट गिरा। इसके हिसाब से दोस्तों तो यहां पर दो सौ का स्कोर बनना चाहिए था, दो सौ ना सही एक सौ अस्सी तो बनना ही चाहिए था। लेकिन न्यूजीलैंड की टीम वही दिक्कत का सामना कर रही है कि Kane Williamson की गैर मौजूदगी में इनका कोई भी मिडिल ऑर्डर दोस्तों यहां पर साथ नहीं दे रहा है। ग्लैन फिलिप्स कभी रन मार देते हैं, कभी जेम्स निशम रन मार देते हैं, कभी यहां पर चैपमैन रन मार देते हैं। किसी एक को अपनी जॉब रोल समझना होगा। और यही बात Rohit Sharma ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एज अ कैप्टन कही थी कि हम हर खिलाड़ी को उसका अलग अलग भूमिका देना चाहते हैं, उसका अलग अलग जॉब रोल होगा जिसको सही समय पर आजमाना होगा। पिछले दो मुकाबले से आपने एक बात नोटिस की होगी कि Rohit Sharma कप्तानी और राहुल द्रविड़ की कोचिंग में अगर मैच कोई फिनिश कर रहा है तो वो Rishabh Pant ही हैं। जी हां दोस्तों, Rishabh Pant को मिल चुकी है फिनिशर की भूमिका, चाहे नंबर चार पर आए चाहे नंबर पांच पर आए। शुरुआती चार गेंदों इन्होंने कल खाली करी थी, लेकिन उसके बाद दोस्तों दो गेंदों पर दो छक्के जड़ के मैच का अंत कराया। तो फिनिशर की भूमिका में Rohit Sharma की कप्तानी में Rishabh Pant बहुत बेहतरीन कर रहे हैं। दो मुकाबले लगातार, दोनों मुकाबले Rishabh Pant ने फिनिश करे। अब बात करें Rohit Sharma के यहाँ पर और बड़े रिकॉर्ड्स के बारे में, तो दोस्तों यूएई में टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार इक्कीस में अफगानिस्तान के खिलाफ खेले गए मैच के बाद से रोहित राहुल की जोड़ी ने भारत को टी ट्वेंटी I में लगातार पांच शानदार ओपनिंग स्टैंड दिए हैं। इस तरह के रिकॉर्ड पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान की जोड़ी के पास भी हैं। पाकिस्तान की इस जोड़ी ने पांच बार शतकीय साझेदारी की है। दूसरे टी मैच में भारतीय टीम ने कप्तान रोहित शर्मा ने पांच छक्के लगाए, जिसके बाद हिटमैन ने साढ़े चार सौ यानी कि फोर हंड्रेड फिफ्टी छक्के पूरे करे। बता दें कि रोहित शर्मा ने साढ़े चार सौ छक्के लगाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं। मालूम हो कि रोहित शर्मा से पहले ये रिकॉर्ड क्रिस गेल और पाकिस्तानी खिलाड़ी शाहिद अफरीदी के नाम रह चुका है, लेकिन अभी तो रोहित शर्मा का करियर बहुत आगे जाएगा और शाहिद अफरीदी और क्रिस गेल को तो आप बखूबी जानती हैं कि कितना करियर उनका है। हिटमैन ने की विराट कोहली की बराबरी, ये भी आपको जानना चाहिए क्योंकि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में रोहित शर्मा के पास अब संयुक्त रूप से सर्वाधिक पचास से अधिक स्कोर है। रांची में अपने अर्धशतक के साथ हिटमैन नंबर वन पर पहुंचकर विराट कोहली के साथ बराबरी कर ली है। आपको बता दें कि किस तरीके से रोहित शर्मा सबसे कम मैचों में दस जीत हासिल करने वाले भारतीय कप्तान भी बन गए हैं। उन्होंने अपनी कप्तानी भारतीय टीम को अपने घर में ही ग्यारह मैच से दस टी ट्वेंटी मैचों में सफलता दिलाने का रिकॉर्ड कायम किया है। इस रिकॉर्ड को बनाने के लिए धोनी और कोहली ने पंद्रह से ज्यादा मैच खेले थे। ये आंकड़े दोस्तों इस बात की गवाही देते हैं कि विराट कोहली और रोहित शर्मा से कितनी आगे निकल चुके हैं रोहित शर्मा। तो दोस्तों अभी भी कई मुकाबले बचे हुए हैं और उन मुकाबलों पर भी नजरें रहेंगी, खासकर तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले पर, क्योंकि पिछले मुकाबले में कई सारे कमेंटेटर्स और दिग्गज खिलाड़ियों का ये मानना था कि अगर टीम इंडिया को चैलेंज सचमुच लेना है तो टॉस अगर वो जीतते हैं तो पहले बल्लेबाजी करने का फैसला करें, क्योंकि आप इमेजिन करें जो टीम इंडिया सत्रह ओवर के अंदर ही मैच खत्म करे दे रही है, वो टीम इंडिया जब पहले बल्लेबाजी करेगी तो स्कोर कितना बड़ा बनाएगी और स्कोर कितना बढ़ेगा बड़ा बनेगा तो कितना मजा आएगा मैच देखने में, कितना रोमांचक वो मुकाबला होगा। लेकिन रोहित शर्मा के दोस्तों कल खेली गई पचपन रनों की पारी दूसरी टी ट्वेंटी मुकाबले में निर्णायक पारी साबित हुई। भले ही man of the match Harshal Patel को चुना गया, लेकिन पांच छक्के हिटमैन शो क्या जबरदस्त थे दोस्तों, इसकी तारीफ बनती रहेगी और हमेशा करते रहेंगे, क्योंकि आ, कप्तान कोहली ने यह कहकर छोड़ा कप्तानी की उन पर काफ़ी दबाव था। चार पांच साल कप्तानी करी, बहुत बेहतरीन बल्लेबाजी भी बहुत बेहतरीन करी, लेकिन रोहित शर्मा का ये दूसरा कप्तानी का मुकाबला था। पिछले मुकाबले में अड़तालीस रन की पारी खेली थी, छत्तीस गेंदों में दो रन से चूक गए थे अर्धशतक से, और इस मुकाबले में पचपन रन की पारी खेली दोस्तों। यहाँ पर आ, कुल मिलाकर देखा जाए तो रोहित शर्मा पर इतना दबाव नजर नहीं आ रहा है। छत्तीस गेंदों में पारी ये भी आई थी, पांच छक्के लगे और इससे ज़्यादा क्या ही चाहिए। बाकी देखते हैं कि ये बना रहता है लय या टूट जाता है। बाकी हम तो चाहेंगे राहुल द्रविड़ की कोचिंग में और रोहित शर्मा की कप्तानी में दो हज़ार बाईस का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप अगर जीते तो टीम इंडिया ही जीते। आप भी चाहते हैं तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। ये तो दोस्तों रोहित शर्मा की बल्लेबाजी का पूरा हाईलाइट जो कि आपको बताएगा कि कितनी कठिन सिचुएशन में रोहित शर्मा ने राहुल के साथ पार्टनरशिप की। अगर सूर्य कुमार, ऋषभ पंत या फिर किसी और के भरोसे छोड़ दिया जाए तो शायद मैच इस तरीके से नहीं निकल पाएगा। ये बात अगर स्वीकार करते हैं तो आप जरूर बताएगा दोस्तों। Next9sports की रिपोर्ट।